तो फ्रेंड्स कैसे आप लोग? फ्रेंड्स स्वागत है आपका मैं इस चैनल पे जिसका नाम है प्रवीण। फ्रेंड्स मैं इस चैनल पे इलेक्ट्रिकल ऑटोमेशन से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। फ्रेंड्स मैं माफ़ी चाहूँगा फ्रेंड्स, बहुत दिनों बाद मैंने वीडियो अपलोड किया क्योंकि मैं किसी वजह से अपने गाँव चला गया था, इस वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था फ्रेंड्स। तो आप हमारे चैनल के वीडियो को ऐसे ही देखते रहिए फ्रेंड्स, और अगर आपको वीडियो हमारे अच्छे लगते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्रेंड्स। आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने omron vfd का और टर्मिनल wiring, उसके programming और उसके सारे फीचर्स के बारे में फ्रेंड्स। तो जो आज हमारा vfd है फ्रेंड्स वो है Omron का 3g3mv मॉडल। इस वीडियो में मैं आपको उसके सारे टर्मिनल wiring के बारे में बता दूंगा और उसके जितने भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स होते हैं उसके बारे में बताऊंगा और एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा कि इस पैरामीटर के लिए, इस टर्मिनल के लिए क्या पैरामीटर यूज किया हुआ फ्रेंड, जिसमें आपको Digital input, digital output, हमारे जो Relay आउटपुट होते हैं, उसके अलावा Analog input, Analog आउटपुट और उसके अलावा फ्रेंड्स हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट टर्मिनल parameter settings होते हैं उसको समझाऊंगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए फ्रेंड्स।
ये हमारा Digital operator है, इसमें बहुत सारे कीज़ हैं। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये मोड की है, ये इंटर का है, ये अप डाउन एरो, ये रन का की है और ये हमारा स्टॉप का बटन है। उसके अलावा फ्रेंड्स ऊपर एक डिस्प्ले देख पा रहे हैं, इसमें आपको 20 frequency दिख रहा है, 20.70। ये हमारा जो हमने अभी ड्राइव का frequency सेट किया हुआ वो है। इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे और भी लाइट्स के इंडिकेटर दिख रहे हैं, तो वो सारा मैं एक्सप्लेन करता हूँ आगे। और ये फ्रेंड्स frequency एडजस्टर है, मतलब कि हमें कीपैड के थ्रू अगर frequency चेंज करना तो यहाँ से कर सकते हैं। तो, तो फ्रेंड्स अभी सेट frequency शो हो रहा है, मोड बटन दबाते हैं अगर हम तो हमारा आउटपुट frequency शो होने लगेगा। एक बार और मोड बटन दबाएंगे तो आउटपुट करंट भी शो होने लगेगा फ्रेंड्स, जो कि 0.7 एम्पियर शो हो रहा है अभी। एक बार और मोड बटन दबाएंगे तो हमारा मॉनिटर स्टेटस, मतलब कि frequency, current, voltage, input, output status, ये सारा कुछ चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा फ्रेंड्स। उसके अलावा एक बार और मोड बटन दबाएंगे तो फॉरवर्ड और रिवर्स का स्टेटस होगा। अभी हमारा ड्राइव फॉरवर्ड में रन कर रहा है, अगर चेंज करना है तो अप डाउन एरो से कर सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन ड्राइव बंद होना चाहिए और लोकल मोड में ही कर सकते हैं इसको फ्रेंड्स। उसके अलावा फ्रेंड्स एक बार और मोड बटन दबाएंगे तो रि-, हमारा रिमोट और लोकल मोड शो हो रहा है। तो यहाँ पे रिमोट अभी है, अगर हमें चेंज करना है तो अप डाउन एरो से हमें इसको लोकल में कर सकते हैं, लेकिन ड्राइव स्टॉप होना चाहिए उस समय। उसके अलावा फ्रेंड्स आगे एक फॉरवर्ड मोड पर दबाएंगे तो हम programming मोड में आ जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एन जीरो जीरो वन जो है हमारा पहला पैरामीटर शो हो रहा है। इसको अगर चेंज करना है तो इंटर बटन दबाएंगे तो हम इसको चेंज कर सकते हैं वैल्यू को, और फिर मोड बटन दबा के आग अप डाउन एरो की से हम इसको दूसरे पैरामीटर पर जा सकते हैं। अब फ्रेंड्स frequency हमें चेंज करना है तो अप डाउन एरो की से हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स अप डाउन एरो के बाद frequency चेंज करने के बाद इंटर बटन दबाना पड़ेगा तभी सेव होगा। अगर हम चाहें केवल अप डाउन एरो से भी कर सकते हैं, लेकिन programming में चेंज करना पड़ेगा कुछ पैरामीटर्स को फ्रेंड्स।
अगर हम चाहें फ्रेंड्स तो frequency को हम इस potentiometer की मदद से भी कर सकते हैं चेंज, या Analog input आउटपुट input से भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए पैरामीटर में चेंजेस करने पड़ेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हम control terminal को समझते हैं और इसके लिए क्या पैरामीटर में क्या चेंजेस करने पड़ेंगे इसके बारे में समझते हैं। तो सीधे मैं आपको सारे control terminals को दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये omron vfd का control terminal है फ्रेंड्स, ये सारा। तो मैं एक एक करके सारा एक्सप्लेन करता हूँ। ये हमारा vfd जो है three G three M V model है। तो इसमें देखिए सबसे पहले M A M B M C जो टर्मिनल है ये हमारा Relay आउटपुट terminal है, एम ए एन ओ है, एम बी एन सी है और सी एम सी कॉमन है। इसका wiring मैं आगे सारा एक्सप्लेन करूँगा कि कौन सा टर्मिनल पे क्या कनेक्शन करना है और इसका पैरामीटर सेटिंग कैसे करते हैं। अभी मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। तो फ्रेंड्स एस वन से लेके S7 तक जो टर्मिनल्स है ये हमारा मल्टी फंक्शनल input terminal है फ्रेंड्स। और इस मल्टी फंक्शनल input terminal का जो कॉमन टर्मिनल है वो एस सी है फ्रेंड्स। तो उसके अलावा चलते हैं तो हमारा P one, P two, P C ये हमारा multi functional photo coupler output है फ्रेंड्स। आउटपुट वन, आउटपुट टू और ये पी सी कॉमन है आउट ये। उसके अलावा friends F S, F R और एफ सी ये Analog input terminal है फ्रेंड्स। ये पी हमारा पावर का आउटपुट निकलेगा यहाँ से और इन यहाँ से इनपुट देना है हमें Analog input, और एफ सी पे कॉमन देना है। तो यहाँ पे potentiometer का कनेक्शन करना है, जो भी Analog input हमें देना है वो यहाँ पे देना है फ्रेंड्स। अब ये हमारा ए एम ए सी ओ जो है ये हमारा multi functional analog output terminal है फ्रेंड्स। ये ए एम जो आउटपुट है और ये ए सी कॉमन है आउटपुट का। R P pulse train input है फ्रेंड्स, इसको आगे एक्सप्लेन करूँगा कैसे यूज करना है। ये R plus R minus S plus S minus R S four five communication के लिए हमें दूसरे vfd से कम्युनिकेशन करना है या पी I D से कम्युनिकेशन करना है या पी एल से कम्युनिकेशन करना है, तो उसके लिए ये है फ्रेंड्स। इसमें देखिए एस वन से S7 जो input terminal है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है फ्रेंड्स। तो ये मल्टी फंक्शनल input है, मतलब कि इसी में हमें रन कमांड का input देना है, ये रीसेट का input देना है, स्पीड का input देना है, जॉब frequency का input देना है, बहुत सारे जितने भी टाइप के input है वो यहाँ दे सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसमें दो टाइप का कनेक्शन होगा हमारा, NPN कनेक्शन और PNP कनेक्शन फ्रेंड्स। तो अगर NPN कनेक्शन होगा तो उसमें हमें ये एस सी टर्मिनल का यूज करना है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले NPN और ये PNP यूज करने के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि दो एक स्विच है एस डब्ल्यू वन, उसमें देखिए अगर इस तरफ नॉब की तरफ घुमा देते हैं तो PNP हो जाता है और इधर की तरफ घुमा देते हैं ये तो NPN हो जाएगा। तो मगर NPN अगर यूज करना है तो एस सी से एक वायर उठा के और एस वन से लेकर S7 तक कहीं भी दे सकते हैं, बीच में कोई भी हम अपना स्विच यूज कर सकते हैं, push button use कर सकते हैं या सिलेक्टर स्विच यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो हमारा input मिल जाएगा NPN के थ्रू। अगर PNP में करना है तो PNP में इधर पहले इसको घुमा देंगे, उसके बाद क्या करेंगे कि ये सारे एस वन से S7 तक 24 वोल्ट देना है, पॉजिटिव 24 वोल्ट, और एस सी पे हमें 0 वोल्ट देना है। तो इसमें जो अभी एग्जांपल मैं दिखाने वाला हूँ वो PNP के लिए है फ्रेंड्स। तो PNP में देखिए हमने सभी जगह 24 वोल्ट input दिया है। देखिए 24 वोल्ट का सप्लाई कॉमन सप्लाई है,
और यहाँ पे एस सी पे जीरो वोल्ट दिया है, निगेटिव वोल्ट दिया है फ्रेंड्स। तो देखिए इसमें सबसे पहले क्या है, इसको समझते हैं। एस वन क्या है, एस वन का डिफ़ॉल्ट कनेक्शन क्या रहता है वो मैं समझा देता हूँ आपको। आप आगे हम अपने जिस भी चाहें उस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो फैक्ट्री सेटिंग में एस वन पे फॉरवर्ड का कमांड के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे चौबीस वोल्ट दिया है देखिए मैंने फॉरवर्ड का, और बीच में एक हमने सिलेक्टर स्विच यूज किया है फ्रेंड्स। इसको हमें पैरामीटर इसमें सेटिंग करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, N fifty, N fifty parameter पर जाना पड़ेगा और वहाँ पे एक सेट कर देंगे तो फॉरवर्ड स्टॉप का कमांड के लिए सेटिंग हो जाएगी इसमें। मतलब कि अगर इसको ऑन करते हैं तो हमारा फॉरवर्ड में रन करेगा, अगर इसको बंद करते हैं तो स्टॉप हो जाएगा। एस टू फ्रेंड्स रिवर्स के लिए यूज किया हुआ है, तो इसके लिए हमें पैरामीटर सेटिंग के लिए एन फिफ्टी वन पे जाना पड़ेगा और वहाँ पे अगर टू डाल देते हैं तो रिवर्स स्टॉप का कमांड सेट हो जाएगा फ्रेंड्स। इस, इसके अलावा फ्रेंड्स चलते हैं एस थ्री पे। एस थ्री पे हमारा डिफ़ॉल्ट में एक्सटर्नल फॉल्ट के लिए यूज किया जाता है, external input, external fault input दे सकते हैं यहाँ पे, मतलब बाहरी कोई भी फॉल्ट का इनपुट दे सकते हैं। ये इसकी सेटिंग के लिए एन फिफ्टी टू पे जाना पड़ेगा। एन फिफ्टी टू पे अगर हम थ्री सेट करते हैं तो एक्सटर्नल फॉल्ट जो हमारा एन ओ के लिए यूज करना, अगर एन सी में यूज करना है तो चार डाल देंगे। और अगर हमें इसी टर्मिनल को 3 wire function के लिए यूज़ करना, अगर स्टार्ट स्टॉप push button के थ्रू हम स्टार्ट स्टॉप करना चाहते हैं तो हमें इस टर्मिनल को यूज़ करना पड़ता है। आगे मैं बताऊंगा। तो वहाँ पे हमें ये एन फिफ्टी टू पे जीरो डाल देते हैं तो 3 wire के लिए सेट हो जाता है फ्रेंड्स। अब समझते हैं एस फोर पे। एस फोर पे डिफ़ॉल्ट में रीसेट किया का कमांड रहता है। तो जैसे कोई भी फॉल्ट होता है अगर हम ये इनपुट देते हैं तो हमारा रीसेट हो जाएगा, और मैनुअली रीसेट नहीं करना चाहते हैं अब कीपैड के थ्रू। तो, तो एन फिफ्टी थ्री पे जाना पड़ेगा और फाइव सेट कर देंगे तो रीसेट का कमांड मिल जाएगी इसको। अब चलते हैं एस फाइव पे। एस फाइव में मल्टी स्टेप स्पीड रेफरेंस का इनपुट दिया जाता है, मतलब हमें second speed, third speed, fourth speed पे चलाना है तो हम यहाँ से इनपुट दे सकते हैं एस फाइव पे। डिफ़ॉल्ट में यहाँ स्पीड जो हमारा सेकंड स्पीड का कमांड के लिए दिया रहता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे एन फिफ्टी फोर पे जाएंगे और वहाँ सिक्स सेट करेंगे तो हमारा सेकंड स्पीड रेफरेंस इनपुट दे सकते हैं। मतलब इसको बताऊंगा कि हमें Multi Speed में कैसे यूज करना है। यहाँ पे भी आपको एक्सप्लेन खाली करता हूँ कि छः डालते हैं तो हमारा पहला स्पीड का इनपुट रहता है। अगर उस स्पीड का frequency कहाँ डालना है हमें, तो उसके लिए हमें एन ट्वेंटी फाइव पे जाएंगे और जो भी frequency डालेंगे तो जब ये इनपुट मिलेगा तो उस frequency पे रन करेगा फ्रेंड्स। और एस सिक्स जो है फ्रेंड्स ये हमारा स्टेप टू स्पीड है फ्रेंड्स। इसके लिए एन फिफ्टी फाइव पे सेवन सेट करना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम तीसरा स्पीड का इनपुट दे सकते हैं फ्रेंड्स। तीसरा स्पीड इनपुट का frequency कहाँ से चेंज करना है, N twenty five twenty six पे जाएंगे, वहाँ पे जो भी frequency डालेंगे तो जब ये इनपुट मिलेगा तो उस तीसरे frequency पे रन करेगा। अगर हमें चौथे स्पीड पे जाना है तो फिर ये दोनों इनपुट हमें ऑन जब कर देंगे और उसके बाद एन ट्वेंटी सेवन में जो भी हम इनपुट डालेंगे frequency का तो हमें चौथे स्पीड मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप समझिए कि एन फिफ्टी अगर पहला इन फॉरवर्ड कर और रिवर्स का अगर रन कमांड देते हैं तो जो भी हमारा स्पीड होगा वो हमारा एन ट्वेंटी फोर पे, वो हमारा ये फॉरवर्ड और रिवर्स में जब रन करेगा हमारा ड्राइव फर्स्ट स्पीड पे तो उस frequency पे रन करेगा। तो एन ट्वेंटी फोर से भी हम ये स्पीड चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। और हम अप डाउन एरो की जो है, ये मैं पैरामीटर सेटिंग में और आगे बताऊँ कैसे यहाँ पे सेटिंग कैसे करना अप डाउन एरो की, जो हमारा कीपैड में अप डाउन एरो की है यहाँ पे इसके थ्रू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वो पहला स्पीड के लिए। सेकेंड स्पीड के लिए हमारा एन ट्वेंटी फाइव पे जो डालेंगे वो, थर्ड स्पीड के लिए एन ट्वेंटी सिक्स पे। अब जब ये दोनों इनपुट मिल जाएगा तो हमारा चौथा स्पीड चला सकते हैं, उसका सेटिंग एन ट्वेंटी सेवन पे। अब आगे चलते हैं फ्रेंड्स S सेवन पे। S सेवन हमारा जॉग frequency का इनपुट देने के लिए, तो उसके लिए एन फिफ्टी सिक्स पे दस डालेंगे, दस मतलब जॉग का इनपुट मिल जाएगा। जब ये push button ऑन करेंगे तो हमारा जॉग पे जॉग frequency जितनी भी सेट की हुई होगी, इंचिंग जिसको बोलते हैं, वो हमारा मिल जाएगा। तो उसके लिए एन थर्टी टू पे जाना और जितना हर्ट्ज डालेंगे जॉग का वो वहाँ सेट हो जाएगा फ्रेंड्स। और एक और चीज़ बता दूँ फ्रेंड्स कि अगर हमें up down push button, up हमें push button की मदद से हमें frequency को बढ़ाना है घटाना है, इनपुट में हमें push button use करना है frequency को ज़्यादा और कम करने के लिए, तो frequency रेफरेंस में अप डाउन push button का यूज़ करना है, तो हमें यहाँ पे एन फिफ्टी सिक्स टर्मिनल मतलब S सेवन और एस सिक्स को यूज़ करेंगे उसमें। तो उसमें क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे S सेवन में कनेक्शन कर देंगे अपना डाउन का। देखिए बताता हूँ कैसे। सबसे पहले क्या करेंगे, जाएंगे अपने एन फिफ्टी सिक्स पे, एन फिफ्टी सिक्स पे चौंतीस नंबर सेलेक्ट कर लेंगे। चौंतीस नंबर सेलेक्ट हो गया तो अप डाउन frequency का कमांड का इनपुट मिल गया फ्रेंड्स। अब उसके लिए वायरिंग कैसे करना है, एस सिक्स ये टर्मिनल जो है एस सिक्स पे अप कमांड मिलेगा और S सेवन पर डाउन कमांड मिलेगा। जैसे ये इनपुट देंगे तो हमारा frequency बढ़ेगा, ये इनपुट देंगे तो frequency घटेगा। तो जैसे हम चौंतीस यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे ना, तो यहाँ पे जो एस सिक्स में जो भी हमारा टर्मिनल, जो भी हम पैरामीटर सेट कर रखा होगा जी सी बी फंक्शन के लिए, वो हमारा आ, क्या होगा, डिजेबल्ड हो जाएगा, वो काम नहीं करेगा। ये हमें अप के लिए काम करेगा और ये तब डाउन के लिए काम करेगा। तो ये हमारा पूरा टर्मिनल का समझ गया आप कि रिवर्स फॉरवर्ड आ गया, Multi speed आ गया, अप डाउन frequency चेंज करने का आ गया, रीसेट आ गया, जॉग frequency आ गई फ्रेंड्स, 3 wire input भी आ गया। तो अब हम चलते हैं, समझते हैं कि हमारा Relay आउटपुट को कैसे यूज़ करना है। तो देखिए Relay आउटपुट में आपको बताया M C common, M B, N C, M A, N O. तो हमें एम सी पे जो इनपुट देंगे तो हम जिस पैरामीटर के लिए यूज़ करेंगे, तो जब जब भी हमारा Relay ऑन होगा तो एन ओ एन सी हो जाएगा, तो उस समय हमारा एन ओ पे जो इनपुट यहाँ पे देंगे वो आ जाएगा। और अगर Relay ऑफ रहेगा तो हमेशा एन सी के थ्रू वो आउटपुट आते रहेगा। तो हमने यहाँ पे जो यूज किया है वो हमने यूज किया है, हमने एन सी से इनपुट दिया है पी एल सी को अलार्म के लिए। तो जैसे ये इनपुट मिलते रहेगा तो हमारा अलार्म नहीं आएगा, जैसे programming हमारी ऐसी है। और जैसे ये Relay ऑन होगा फ्रेंड्स तो एन सी एन हो जाएगा, तो यहाँ का इनपुट मिलना बंद हो जाएगा, तो हमारा अलार्म आ जाएगा। और जैसे ये एन ओ एन सी होगा तो ये इंडिकेशन लैंप ऑन हो जाएगा, जिससे पता चल जाएगा कि हाँ भी फॉल्ट का अलार्म आ गया फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से इंडिकेशन लैंप फॉल्ट के लिए ही लगाया हुआ है फ्रेंड्स। तो ये यहाँ से तो हमें चौबीस वोल्ट मिल जाएगा, क्योंकि इनपुट में हमने चौबीस वोल्ट दिया हुआ है, और यहाँ से जीरो वोल्ट मिल जाएगा फ्रेंड्स।
और यहाँ पे फ्रेंड्स हमने 24 वोल्ट इनपुट मिल रहा है यहाँ पे पीएलसी में, तो हमारा जो पीएलसी के कॉमन में देना है वो जीरो वोल्ट देना है फ्रेंड्स। तो अब इसको पैरामीटर कैसे सेट करेंगे, तो एन फिफ्टी सेवन पे जाएंगे, अगर जीरो डाला हुआ है तो फॉल्ट आउटपुट पे ये Relay ऑन हो जाएगा, कोई भी फॉल्ट आएगा तो Relay ऑन हो जाएगा। तो हमने जीरो ही यहाँ पे सेलेक्ट करके रखा है फ्रेंड्स। अगर हम वन यहाँ पे डालते हैं तो जैसे हम रन कमांड देंगे तो ये Relay ऑन हो जाएगा। अगर हम टू डाल देते हैं तो जो भी frequency हमने डिजायर्ड रखा हुआ है, जैसे चालीस का frequency सेट रखा है, तो जब जब तक चालीस frequency नहीं जाएगा तब तक Relay ऑन नहीं होगा, जैसे चालीस जाएगा तो Relay ऑन हो जाएगा। जीरो स्पीड के लिए तीन, लोकल में अगर हमारा ड्राइव रन करेगा तो बारह डालना है, रिवर्स में अगर सोलह डाल देंगे तो रिवर्स में जैसे जाएगा तो Relay ऑन हो जाएगा, इक्कीस डालेंगे तो जो से ओवर हीट होगा तो ये Relay ऑन हो जाएगा फ्रेंड्स। तो इस Relay को अपने फंक्शन के लिए, बहुत सारे फंक्शन के लिए यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। हम अपने सीक्वेंस के लिए भी यूज कर सकते हैं। सीक्वेंस के लिए हमें ये डालना पड़ता है ड्यूरिंग रन, जैसे रन में जाएगा तो इसके Relay के थ्रू हम दूसरी चीज़ों को ऑन कराना चाहते हैं तो वहाँ से ऑन करा सकते हैं। जब तक ये ऑन नहीं होगा तब तक आगे भी ऑन कुछ नहीं होगा। ये हमने सीक्वेंस का बहुत सारा वीडियो बनाया, वहाँ से देख सकते हैं। इसके लिए हम यहाँ पे वन रखेंगे और ज़्यादातर इसको सबसे ज़्यादा फॉल्ट के लिए यूज करते हैं। कोई फॉल्ट आएगा तो ये Relay ऑन हो जाएगा और जो भी चीज़ ऑन कराना चाहते हैं या ऑफ कराना चाहते हैं करा सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे फ्रेंड्स ये हमने अपने एग्जाम्पल में जो भी यूज़ किया है तो ये फॉरवर्ड के लिए यूज़ किया है, ये रिवर्स के लिए यूज़ किया और ये रीसेट के लिए यूज़ किया फ्रेंड्स। हमने तीन टर्मिनल यूज़ किए हैं। अब हम Analog input टर्मिनल कैसे यूज़ करना है उसके लिए समझते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए एस डब्ल्यू टू जो स्विच है हमारा, एस डब्ल्यू टू स्विच में जो नीचे वाला टू नंबर स्विच है वो हमारा Analog input में वोल्टेज का मान दे रहा है या करंट का मान दे रहा है उसको सिलेक्ट करने के लिए फ्रेंड्स। तो देखिए पिन पिन टू जो है, पिन टू को अगर हम वोल्टेज की तरफ कर देते हैं तो जो भी हम Analog input देंगे वो वोल्टेज के रूप में देना पड़ेगा जीरो से दस वोल्ट के रूप में फ्रेंड्स। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एन जीरो जीरो फोर में मतलब एन फोर टर्म हमारे पैरामीटर पे जाना होगा और वहाँ पे टू सेलेक्ट करना है तो वोल्टेज इनपुट दे सकते हैं। अगर पिन टू अगर हमें करंट के रूप में इनपुट देना है तो पिन टू को इधर आई की तरफ घुमाना पड़ेगा और उसके बाद हमें एन जीरो जीरो फोर पे तीन और चार में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, तो हम करंट के रूप में दे सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स हम 3 वायर सिस्टम को समझते हैं कि हमें push button के थ्रू स्टार्ट स्टॉप देना है तो कैसे करेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स 3 वायर सिस्टम में S one, S two, S three और एस सी यूज होगा, मतलब S one, S two, S three और एस सी यूज होगा अगर हम NPN में यूज करते हैं तो फ्रेंड्स। तो देखिए सबसे पहले एस सी से हम एक वायर उठाएंगे और अपने स्टॉप push button पे देंगे, स्टॉप push button से आउट होकर स्टार्ट पे देंगे, स्टार्ट से आउट होकर एस वन पे टर्मिनल पे दे देंगे फ्रेंड्स। और यहीं से एस सी से एक वायर वायर उठाएंगे और अपने और एक यहाँ पे दूसरा सिलेक्टर स्विच यूज करेंगे, यहाँ पे push button use करना, यहाँ सिलेक्टर स्विच यूज करेंगे और ये एस थ्री पे दे देंगे फ्रेंड्स, ये डायरेक्शन के लिए है फ्रेंड्स। और यहाँ से स्टॉप स्टार्ट push button के बीच से एक वायर उठाएंगे और एस टू पे कनेक्ट कर देंगे फ्रेंड्स। तो ये ऐसे वायरिंग करनी है। और पैरामीटर में क्या करना है, एन फिफ्टी टू पे जीरो सेट करना है। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया था फ्रेंड्स, एस थ्री टर्मिनल के लिए एन फिफ्टी टू में जीरो सेट कर देंगे तो 3 वायर के लिए हो जाएगा। तो अब इसके अलावा फ्रेंड्स हम कुछ बहुत सारे इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं उसके बारे में समझ लेते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहला जो है फ्रेंड्स एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन। एन नाइनटीन पे जाएंगे और जितना अगर हम कम रखेंगे एक्सेलरेशन टाइम उतना तेज़ी से हमारा फुल स्पीड पे जाएगा।
जितना हमें frequency सेट रखेंगे। अगर हम इसको बढ़ा देंगे तो उतना धीरे धीरे हमारा हमारे डिजायर्ड frequency पे पहुंचेगा। और डी एक्सेलेरेशन अगर हमें बंद करते समय मोटर को तुरंत रोक देना है या तो धीरे धीरे रोकना है फ्रेंड्स। तो डी एक्सेलेरेशन ज़्यादा रखने से फ़ायदा ये होता है कि अचानक से हमारा नहीं रुकेगा, धीरे धीरे करके रुकेगा फ्रेंड्स। लेकिन जहाँ भी हमें ब्रेक फंक्शन को यूज़ करते हैं वहाँ पर डी एक्सेलेरेशन एकदम कम रखना पड़ता है। अगर सेकंड स्पीड के डी एक्सेलेरेशन डी एक्सेलेरेशन को चेंज करना है फ्रेंड्स तो एन ट्वेंटी वन और एन ट्वेंटी टू पे जाना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स कि सिलेक्शन वन को ऑन करना पड़ेगा। तो सिलेक्शन वन को ऑन करने के लिए फ्रेंड्स हमें एस वन से एस टर्मिनल में से कोई भी एक टर्मिनल यूज करना है और उसके लिए क्या करना है फ्रेंड, एन फिफ्टी से फिफ्टी सिक्स टर्मिनल पैरामीटर्स होते हैं, इसका सारा जो पैरामीटर है उसमें हमें इलेवन यूज करेंगे और जैसे उसको इनपुट मिलेगा तभी हम सेकेंड acceleration deacceleration को ऑन ऑफ कर सकते हैं फ्रेंड्स। उसके अलावा फ्रेंड्स एन जीरो वन जो टर्मिनल है वो पैरामीटर लॉक करने के लिए टर्मिनल है। मतलब ये अगर हम वहाँ पे जीरो रखते हैं तो हम केवल पहले टर्म पैरामीटर को एन जीरो वन को ही सेट और चेंज कर सकते हैं और सारा कुछ देख सकते हैं सारे पैरामीटर्स को। अगर वन रखते हैं तो एक से लेकर चौवालीस उनचास तक के पैरामीटर को हम सेट कर सकते हैं, देख सकते हैं। दो रखते हैं तो एक से लेकर सेवेंटी नाइन टर्म पैरामीटर्स को सेट और देख सकते हैं। और चार रखते हैं तो एक टर्म एक पैरामीटर से लेकर एन वन से लेकर एन सेवेंटी नाइन तक चेंज, वन सेवेंटी नाइन तक चेंज कर सकते हैं फ्रेंड्स। एन जीरो थ्री जो है वो रन कमांड सिलेक्शन है रिमोट में। अगर हमें रिमोट में रन कमांड कैसे देना है उसके लिए फ्रेंड्स, तो अगर हम जीरो रखते हैं तो हमारा जो कीपैड पे स्टॉप और रीसेट की होता है वो इनेबल हो जाएगा, मतलब उससे हम स्टॉप रीसेट कर सकते हैं रिमोट में। अगर वन रखते हैं तो मल्टी इनपुट सिलेक्शन हो जाएगा, मतलब जो भी हमारा ये इनपुट है वन रखेंगे तो ही सिलेक्ट कर सकते हैं इसको, तो वन ही रखना है फ्रेंड्स हमें। अभी हमारे करंट प्रोग्राम में वन रखा हुआ है। अगर टू रख देते हैं तो हम R S four eight five communication communication के थ्रू हम इनपुट दे सकते हैं फ्रेंड्स। और इस जैसे इस एग्जांपल में वन रखा हुआ है तो क्या करना पड़ेगा, अगर उस समय भी हमें स्टॉप रीसेट की को यूज़ करना है तो एन जीरो सेवन में जाएंगे, अगर जीरो सेट कर देंगे तो इनेबल है, अगर वन सेट कर देंगे तो स्टॉप रीसेट की डिजेबल्ड हो जाएगा। अब चलते हैं एन जीरो फोर पे, ये frequency रेफरेंस इनपुट है। रिमोट में हमें frequency कहाँ से देना है उसके लिए फ्रेंड्स, तो अगर जीरो सेट करेंगे तो हमारा digital operator पे जो हमारा हमारा potentiometer लगा उसके थ्रू हम frequency बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। अगर वन रख देते हैं तो हम frequency रेफरेंस जो है हमारा अप डाउन एरो की है उसके थ्रू चेंज कर सकते हैं, और ये N twenty zero twenty four reference जो होता है हमारा वहाँ से भी चेंज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो वन रखा हुआ है, अप डाउन की एरो की से हम चेंज कर रहे हैं। और टू रखेंगे तो frequency reference control terminal F R के थ्रू ऑन कर सकते हैं। मतलब ये अगर हमें Analog input use करना है तो हमें टू रखना है वोल्टेज के रूप में। अगर वोल्टेज के रूप में रखा है जीरो से दस वोल्ट के रूप में यूज़ कर रहा है, टू में जीरो से दस वोल्ट। अगर हम थ्री रखते हैं फ्रेंड्स तो थ्री में क्या होगा कि four to twenty milli ampere use करना हो हमें तो थ्री रखना है, करंट के रूप में यूज़ करना है। अगर हमें जीरो से ट्वेंटी मिली एम्पियर के रूप में यूज़ करना है तो यहाँ पे चार रखेंगे एन जीरो फोर में। अगर पाँच रखा तो पल्स ट्रेन इनपुट जो है उसको यूज़ करने के लिए, और six R S four eight five communication के थ्रू अगर हमें रेफरेंस चेंज करना है तो उसके लिए फ्रेंड्स।
अब नेक्स्ट हम पैरामीटर आठ पे आते हैं, एन जीरो एट पे। तो ये frequency रेफरेंस जो है लोकल में चेंज करना है कैसे, उसके थ्रू है फ्रेंड्स। लोकल और रिमोट कैसे करना है पहले ही बता दिया। तो अगर लोकल में हम जीरो यहाँ पे रखते हैं एन जीरो एट पे तो हमारा पोटेंशियोमीटर के थ्रू होगा, अगर वन रख देते हैं तो अप डाउन की के थ्रू होगा फ्रेंड्स। एन जीरो नाइन ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, frequency सेटिंग मेथड है। मतलब कि हम <clears throat> अप डाउन की के थ्रू अगर हम frequency चेंज कर रहे हैं तो उसमें दो तरीके हैं फ्रेंड्स। अगर जीरो रखते हैं तो हमें इंटर की का यूज करना पड़ेगा। अगर अप डाउन जितना भी किया उसके बाद इंटर दबाएंगे तो frequency हमारा वो सिलेक्ट होगा, इनेबल होगा। अगर वन कर देते हैं तो जितना जैसे जितना ऑफ करेंगे तो उतना frequency पे चला जाएगा, हमें, हमें इंटर की की जरूरत नहीं पड़ेगी। एन ग्यारह पे फ्रेंड्स मैक्सिमम frequency कितना हमें रखना है, अगर सिक्सटी रख दिया तो उससे ज़्यादा हम frequency चेंज नहीं कर सकते हैं। मिनिमम frequency जितना रखना है वहाँ से एन सोलह पे जाके चेंज कर सकते हैं। अगर दस रख दिया तो दस से हम frequency कम नहीं रख सकते हैं। अगर पैंतीस पे जाना है एन थर्टी फाइव, वो हमें frequency किस रूप में देखना है मॉनिटर पे, हर्ट्ज के रूप में या परसेंटेज के रूप में, उसके लिए फ्रेंड्स जीरो वन। एन छत्तीस जो है हमारा मोटर में कितना रेटेड करंट डालना, कितना, जैसे कि हमारा मोटर का मैक्सिमम करंट हमारा दस एम्पियर है तो यहाँ पे दस डाल देंगे friends. N thirty nine cooling fan operator है, जीरो रखा तो जब रन करेगा तो कूलिंग फैन ऑन होगा, ऑन रखा तो हमेशा ऑन रहेगा। और फ्रेंड्स आगे चलते हैं कि पैरामीटर को अगर कॉपी करना है एक vfd से दूसरे vfd में तो कैसे करना है फ्रेंड्स। उसके लिए हम फ्रेंड्स एन जीरो वन पे चार सेट कर देंगे। फिर एन वन सेवेंटी सेवन पे जिस भी ड्राइव में अगर हमें पैरामीटर जिस ड्राइव से निकालना है उसमें पहले की बात बता रहा हूँ उसकी setting N seven one seventy seven पे वन सेलेक्ट करेंगे, कॉपी इनेबल हो जाएगा। फिर one N one seventy six पे आर ई डी जो है वो सिलेक्ट करेंगे तो पैरामीटर यहाँ से रीड हो जाएगी। और फिर यहाँ से क्या करना है कि इस vfd को बंद करके इसका ये हमें digital operator निकाल लेना है। और फिर जिस डी vfd में हमें पैरामीटर कॉपी करना है वहाँ पे पावर बंद करने के बाद वहाँ पे ये भी digital operator लगा देना है। फिर पावर ऑन करके यहाँ पे जाना है एन वन सेवेंटी सिक्स में और यहाँ से कॉपी सेलेक्ट करना है तो यहाँ कॉपी हो जाएगा। फिर वहाँ से एन सेवेंटी सिक्स पे वेरीफाई सेलेक्ट करेंगे तो वेरीफाई हो जाएगा, ये पूरा प्रोग्राम सही से कॉपी हुआ है कि नहीं फ्रेंड्स। उसके अलावा फिर कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो है कि मॉनिटर पे जो भी शुरू में आपको जैसे पैरामीटर सेटिंग्स में दिखाया था digital operator की सेटिंग में डिस्प्ले पे कि क्या क्या चीज़ें हैं, तो इसमें देख रहे थे कि अब you one से यू अठारह तक आया था तो उसमें क्या मतलब होता है उसका देख लीजिए। You zero one पे frequency रेफरेंस सेलेक्ट होता है कि कितना frequency हमने रखा है, और you zero two पे कि आउटपुट frequency कितना चल रहा है वो दिखाता है। You zero three पे आउटपुट करंट कितना चल रहा है वो दिखाता है। You zero four पे output voltage, U zero six पे input terminal status S one से S7 तक कौन input ऑन है कौन input ऑफ है, दो लाइन है तो ऑन है और एक लाइन है तो ऑफ है।
तो फ्रेंड्स हमने omron vfd का most of the parameter settings और इसका control wiring समझ लिया है फ्रेंड्स। अगर इसमें कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं वहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए फ्रेंड्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और हमारे चैनल पे फ्रेंड्स इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज हैं, तो उन सारे वीडियोज़ को देखिए फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक फ्रेंड्स जय हिंद जय भारत।